चालाकी दिखाओ तभी सफल बनोगे। जी हाँ, आज की वीडियो में मैं चाणक्य नीति से 3 ऐसे नीतियां बताने जा रहा हूं जिसे सुनने के बाद आप भी बोलोगे कि सुरक्षित और सफल रहने के लिए चालाकी दिखाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसीलिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखना। चाणक्य नीति नंबर 1, अध्याय 1 के श्लोक नंबर 4 में आचार्य चाणक्य ने कहा है कि एक पंडित भी घोर कष्ट में आ जाता है यदि वो किसी मूर्ख को उपदेश देता है। अब यहाँ पर पंडित का मतलब सिर्फ पंडित से नहीं, एक्चुअली एंशिएंट इंडिया में पंडित को समझदार माना जाता था, जो कि वो होते भी थे। लेकिन आज के टाइम में आप इस श्लोक में पंडित की जगह खुद को रख सकते हो। यानी अगर आप किसी मूर्ख को उपदेश दोगे तो इससे उसका फायदा हो या ना हो, लेकिन आपके टाइम और आपके मेंटल पीस का नुकसान जरूर होगा। इसीलिए आप कभी भी एडवाइस देने से पहले ये देख लें कि सामने वाला समझदार है कि नहीं। बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि आप एडवाइस दे ही ना जब तक कि सामने वाला आपसे एडवाइस न मांगे। सस्ती या मुफ्त की चीजों की लोग अक्सर कदर नहीं करते, इसीलिए आप इस बात को ध्यान में रखें और बिना मांगे एडवाइस देने से बचें। चाणक्य नीति नंबर 2, अध्याय 2 के श्लोक नंबर 5 में आचार्य चाणक्य कहते हैं कि आपको उन लोगों से हमेशा दूर रहना चाहिए जो आपके सामने आपकी तारीफ करते हैं, बट पीठ पीछे आपके बारे में आपको बर्बाद करने की योजनाएं बनाते हैं, क्योंकि ऐसे लोग बस एक गिलास में जहर की तरह होते हैं जो कि ऊपर से बस दूध से ढका है। अब कई बार ऐसा भी होता है कि आप पहचान नहीं पाते हैं कि कौन आपके पीठ के पीछे आपको बर्बाद करना चाहता है। मैं आपको एक आसान सा तरीका बताता हूँ। हमेशा याद रखें, अगर कोई व्यक्ति आपके सामने दूसरों की बुराई कर रहा है तो इस बात से बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि वो दूसरों के सामने आपकी भी बुराई करता होगा। इसीलिए ऐसे लोगों से हमेशा दूर रहें। ऐसे लोगों के साथ रहने से अच्छा है तो आप एक सांप पाल लें, क्योंकि सांप तब तक आपको नहीं काटेगा जब तक आप उसे परेशान न करें। लेकिन ऐसे लोग बस अपने फायदे के लिए किसी को भी बर्बाद कर सकते हैं। चाणक्य नीति नंबर 3। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो को बनाने में मेरी मदद the learner YouTube channel ने की है। अगर आप चाणक्य नीति की और भी ऐसे वीडियोस देखना चाहते हैं तो एक बार the learner YouTube channel जरूर विजिट करें। लिंक मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नंबर 3, चाणक्य नीति अध्याय 7 श्लोक नंबर 12 के अनुसार अपने व्यवहार में ज्यादा सीधे ना रहें। यदि आप वन में जाकर देखेंगे तो पाएंगे जो पेड़ सीधे थे उन्हें काट लिया गया था और जो आड़े तिरछे थे वो अभी भी वहीं खड़े हैं। इसीलिए आप इस बात को समझें और बेवकूफ और ईमानदार में फर्क होता है। अब आपको चूज करना है कि आपको बेवकूफ बनना है या ईमानदार। अगर आप बेवकूफ बनोगे तो इस दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो तब तक शरीफ जब तक कि उनको मौका नहीं मिल जाता। इसीलिए अगर बेवकूफ हो तो कोई भी आपका फायदा उठा के अपना काम आपसे निकलवा सकता है। इसीलिए आपका चालाक होना बहुत ज़रूरी है। और अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि आपको चालाकी इसलिए नहीं सीखनी है क्योंकि आपको किसी को बेवकूफ़ बनाना है, बल्कि आपको चालाकी इसलिए सीखनी है ताकि आप बेवकूफ़ों से बच सकें। और अगर आपको चालाकी सीखने के और भी नियम देखने हैं तो आप the learner YouTube channel पर जाके देख सकते हैं और उस चैनल पर ऑलरेडी मल्टीपल वीडियोस अपलोड हैं, जाके आप देख सकते हैं। लिंक मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दे दिया है।
और साथ ही में अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो आप अपने फैमिली मेम्बर और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं जो आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है, और बेल आइकन को दबा सकते हैं। So thank you for the day, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
That's all for the day. You have a great day.
Bye for now.